फ्रेंड्स, आज की जो वैकेंसी हम आपके लिए लेकर के आए हैं ये greater noida की Infosys कंपनी में निकली है। Infosys कंपनी को अपने यहाँ पर सिक्योरिटी गार्ड, हेल्पर, सुपरवाइजर की अर्जेंट आवश्यकता है। तो फ्रेंड्स, अगर आप greater noida की Infosys कंपनी में जॉब करना चाहते हैं तो हमारे इस वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देखेगा। और अगर आपने हमारे इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो जल्दी से हमारे इस वीडियो को लाइक करें। साथ ही हमारे इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों को व्हाट्सएप, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम पर जरूर शेयर करें, क्योंकि आपके एक लाइक और शेयर करने से किसी न किसी बेरोजगार लड़के लड़कियों के लिए यह वीडियो हेल्पफुल हो सकती है। जानकारी के लिए आपको बता दें कि अगर कोई भी व्यक्ति हमारा नाम लेकर के आपको जॉब दिलाने का कोई भी पैसा आपसे लेता है तो इसमें आपकी स्वयं की ही जिम्मेदारी होगी। इसलिए आप सभी से रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल की किसी भी वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपना फ़ोन नंबर बिल्कुल भी शेयर ना करें, नहीं तो आपके साथ कोई बड़ा धोखा हो सकता है। greater noida की Infosys कंपनी को अपने यहाँ पर हेल्पर, सिक्योरिटी गार्ड और सुपरवाइजर की अर्जेंट आवश्यकता है। ये सभी वैकेंसी फ्रेशर और एक्सपीरियंस कैंडिडेट दोनों के लिए निकली है। अगर आप इस कंपनी में सुपरवाइजर की पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं तो इसके लिए आपकी उम्र 18 साल से लेकर के 40 साल के बीच में होना कंपलसरी है। साथ ही साथ आप ट्वेल्थ पास अगर है तो आप इस कंपनी में सुपरवाइजर की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इस कंपनी में जो सुपरवाइजर की वैकेंसी निकली है वो 10 पदों के लिए इसमें वैकेंसी निकली है। सैलरी के बारे में बात करें तो सुपरवाइजर की पोस्ट के लिए ये जो कंपनी आपको सैलरी देगी वो अट्ठाईस हज़ार रुपये महीना आपको सैलरी दी जाएगी। अगर आप भारत के किसी भी राज्य से बिलोंग करते हैं तो भी आप इस कंपनी में जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इस कंपनी ने जो हेल्पर की पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली है वो आठ पदों के लिए वैकेंसी निकाली है। अगर आप दसवीं क्लास पास है तो आप इस कंपनी में जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपकी उम्र 18 साल से लेकर के 40 साल के बीच में है तो आप इस कंपनी में हेल्पर की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इस कंपनी में जो आपको हेल्पर की पोस्ट के लिए सैलरी मिलेगी वह बीस हज़ार रुपये महीना आपको सैलरी दी जाएगी। अगर आप भारत के किसी भी राज्य से बिलोंग करते हैं तो भी आप इस कंपनी में हेल्पर की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं सिक्योरिटी गार्ड की पोस्ट के बारे में। तो फ्रेंड्स, आपको बता दें कि greater noida की Infosys कंपनी में चार सिक्योरिटी गार्ड की अर्जेंट आवश्यकता है। अगर आप कम से कम टेंथ क्लास पास है और आपकी लंबाई कम से कम पाँच फुट आठ इंच है तो आप इस कंपनी में सिक्योरिटी गार्ड की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इस पोस्ट के लिए जो आपको सैलरी मिलेगी वह बीस हज़ार रुपये महीना आपको दी जाएगी। लेकिन फ्रेंड्स, अगर आप greater noida के रहने वाले हैं तो ही आप इस कंपनी में सिक्योरिटी गार्ड की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दूसरे राज्य के व्यक्ति इस पोस्ट के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। बाकी दोनों पोस्ट, चाहे वो हेल्पर की पोस्ट हो या फिर सुपरवाइजर की पोस्ट हो, इनमें किसी भी राज्य के लड़के लड़कियाँ पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप Infosys कंपनी में जॉब करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने Infosys कंपनी की एप्लीकेशन फॉर्म का लिंक दिया हुआ है, जिस पर क्लिक करके आप इस कंपनी में जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको हमारी ये जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।